नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z Process. आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आपका Bank Account Me Aadhar npci link नहीं है तो आप किस प्रकार से अपना Bank Account Me Aadhar npci को लिंक कर सकते हैं। और दोस्तों, Aadhar npci link करने का बहुत सारे आपको बेनिफिट मिल जाता है। अगर सरकारी योजना का पैसा अगर आपको मिलने वाला होगा तो Aadhar npci के थ्रू से जो पैसा को ट्रांसफर किया जाता है, तो फर्स्ट नंबर में दोस्तों आपको ये जो है कि फायदा आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि अपना बैंक में Aadhar npci को किस प्रकार से लिंक करना है। तो दोस्तों अगर आप लिंक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना होगा। इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों Bank Account Me Aadhar npci link करने पर आपको बहुत सारे आपको बेनिफिट मिल जाता है। जैसे अगर आप पीएम किसान सम्मान निधि योजना का अगर आपको लाभ मिल रहा है तो दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले जो है कि अगर आपके Bank Account Me Aadhar npci link नहीं है तो उसके लिए सबसे पहले आपको Aadhar npci को लिंक करवाना बहुत जरूरी है, तब जाकर जो है कि आपको पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लाभ दिया जाएगा। यानी कहने का मतलब यही है कि अगर आप सरकारी योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले अपना Bank Account को Aadhar npci से लिंक करवाना होगा। तो Aadhar npci से लिंक किस प्रकार से करना है, क्या प्रोसेस है, सारा कुछ दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीट बतलाने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले किस प्रकार से लिंक करना है तो उसके लिए सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है Aadhar npci link. इस प्रकार से आपको टाइप करना। टाइप करने के बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है कस्टमर npci, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस प्रकार से आपको चले आना है सबसे नीचे, इस प्रकार से आपको चले आना है और एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा आधार सीडिंग प्रोसेस, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा क्लिक here to view, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से एक आधार, आधार सीडिंग का फॉर्म इस प्रकार से डाउनलोड हो जाता है।
और दोस्तों यहाँ पे देखिए सब कुछ यहाँ पे बता दिया गया है कि आप अपना bank account में या किसी भी bank account में Aadhar npci link करने का क्या प्रोसेस है, कैसे लिंक किया जाता है, सारा कुछ दोस्तों यहाँ पे बताया गया है। अगर आप चाहते हैं तो इसे आप पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो इस प्रकार से आपको नीचे आना है और दोस्तों यहाँ पे देखिए आधार npci का फॉर्म इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस फॉर्म को आपको किसी भी साइबर कैफ में जाकर आपको इस फॉर्म को आपको प्रिंट निकलवा लेना है। प्रिंट निकलवाने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो इस फॉर्म को आपको सही तरीके से आपको फिलअप कर लेना है। फिलअप करने के बाद दोस्तों इसके साथ आपको क्या क्या लगाना है, तो सबसे फर्स्ट में आपको इस जो फॉर्म आपको फिलअप किए इस फॉर्म को आपको ले लेना है। उसके बाद आधार कार्ड, उसके बाद जो भी आपका बैंक पासबुक है बैंक पासबुक को आपको फोटोकॉपी करवा लेना है। उसके बाद तीनों को आपको एक साथ जो है कि पिन अप कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, जो भी आपका मेन ब्रांच है, जो हेड ब्रांच है, उस ब्रांच में आपको चले जाना है और वहां पे आपको जाकर मिलना है मैनेजर से, जो भी आपका बैंक मैनेजर है उनसे आपको जाकर मिलना है और वहां पे आपको फॉर्म को देना होगा और बोलना होगा कि मेरा Bank Account Me Aadhar npci से जोड़ना है, जोड़ दीजिए। और दोस्तों एक चीज हम आपको यहाँ पे बतला देते हैं कि वहां पे आपको फॉर्म जमा करके चले नहीं आना है। वहां पे जो है कि आपको वहां पे फॉर्म देकर आपको वहां पे सबमिट करवा लेना जरूरी है। अगर सबमिट नहीं करवाते हैं तो दोस्तों वहां पे बहुत सारे आपको पेंडिंग में पड़ जाता है, पेंडिंग में रह जाता है और आपका जो है कि आधार npci से लिंक नहीं होता है। तो वहां पे जो है कि आपको रिक्वेस्ट करके आपको आधार npci से लिंक करवा लेना है। उसके बाद दोस्तों आपके अकाउंट को जो है कि आधार npci से 12 से 24 घंटा में लिंक कर दिया जाता है। और दोस्तों एक चीज हम आपको बतला देते हैं कि अगर इस फॉर्म को यहां से आप डाउनलोड करके प्रिंट करना नहीं चाहते हैं, यहां से अगर निकालते हैं तो आपको 10 रुपया आपको खर्च बढ़ जाता है। अगर बिल्कुल फ्री में करना चाहते हैं तो दोस्तों अपना बैंक में जाना और बैंक में भी आपको ये फॉर्म जो है कि आपको वहां पे मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आपका Account Me Aadhar npci link हो जाता है तो आप कैसे पता कर सकते हैं कि मेरा Bank Account Me Aadhar npci link हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको यहाँ पे चेक करके दिखा देते हैं किस प्रकार से आपको चेक करना है। तो चलिए सबसे पहले बैक हो जाते हैं। तो सबसे पहले अपना ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है UIDAI। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है UIDAI, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले इस प्रकार से आपको नीचे आना और एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा आधार सर्विस, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना होगा, तो इस प्रकार से आपको नीचे आना है और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता आधार लिंकिंग स्टेटस और यहाँ पे आपको एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगा चेक आधार बैंक लिंकिंग स्टेटस, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का पेज ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप करना है। इसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से स्टेटस यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको देखने के लिए मिल जाएगा बैंक का नाम, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा किस डेट में आपका आधार NPCI link हुआ है बैंक के साथ, उसका डेट देखने के लिए मिल जाएगा। बैंक आपका एक्टिव है कि या डीएक्टिव है, तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा, आधार नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप स्टेटस को चेक कर सकते हैं कि मेरा बैंक के साथ आधार NPCI link हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।